Ford motor को अगर देखा जाए तो ये एक बहुत ही अच्छी खासी और बहुत ही पॉपुलर कार ब्रांड है ग्लोबली और India में भी ये ठीक ठाक कर रही थी कुछ साल पहले तक। और जब ये India में आई थी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई थी और इसका बिल्ड क्वालिटी, फीचर्स, ये सब चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा काम भी किया गया था। और जो मेनली जिस चीज़ के ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस किया गया था वो था डीजल इंजन। Ford की डीजल इंजन मतलब एक दूसरे लेवल का ही था। लेकिन ये सब कार्स अभी India में तो देखने को नहीं मिलता है क्योंकि India में डिसकंटिन्यू हो गया है Ford मोटर्स और India से जा भी चुकी है ये कंपनी। लेकिन उसके बाद फिर से क्यों आने वाली है Ford मोटर्स? लेकिन उससे पहले जो बेसिक प्रॉब्लम थी Ford मोटर्स के साथ वो चीज़ के बारे में हम लोग पहले जानेंगे। India एक बहुत ही ज़्यादा प्राइस सेंसिटिव मार्केट है और यहाँ पे कोई भी कार्स हो या फिर बाइक्स वो बहुत अच्छे से बिकती है। लेकिन India में जो भी बाइक्स और कार्स बिकती है उसमें सबसे पहले देखा जाता है इसका बिल्ड क्वालिटी, फीचर्स क्या मिलता है, वैल्यू फॉर मनी है या नहीं, और उसके साथ सबसे ज़्यादा ज़रूरी कितना देती है। तो बहुत सारे चीज़ों के ऊपर Ford ने काम किया था, जैसे कि बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा खासा था और लुक्स में भी थोड़ा बहुत ठीक ठाक ही था। लेकिन बाकी सारे चीज़ों के ऊपर अगर देखेंगे तो ये कार उतना ज़्यादा इकोनॉमिक सेगमेंट में नहीं आती थी। जो भी कार Ford की तरफ से मिलती थी वहाँ पे खर्चा जब भी होता था बहुत ज़्यादा होता था, माइलेज उतना ज़्यादा कुछ खास नहीं मिलता था। लेकिन जो इंजन का क्वालिटी था और जो रिलायबिलिटी था वो बहुत ही दमदार था। और टाइम के साथ साथ उतना ज़्यादा कुछ इवॉल्व नहीं हुआ था Ford की कार्स, और फीचर्स में भी कमी देखने को मिला था और अफोर्डेबल तो ये था ही नहीं। मतलब सेम फीचर्स के साथ थोड़ा बहुत सेम जो लुक्स और सेगमेंट था वही कार को अगर आप दूसरे ब्रांड में देखते थे तो वहाँ पे जो कार मिलती थी फाइव लाख सिक्स लैक्स में, वही सेम सेगमेंट की सेम कार जिसमें फीचर्स भी कम थी वही कार Ford की तरफ से अगर आती थी तो उस कार की प्राइसिंग होती थी लगभग सेवन एट लैक्स रुपीज़। तो क्यों कोई लेगा ये सब कार्स? यही कुछ फैक्टर्स के ऊपर देखते हुए India में उतना ज़्यादा कुछ नहीं चली थी। और भी एक चीज़ देखा गया था, इंडियन मार्केट के लिए Ford मोटर्स कोई भी डेडिकेटेड कार्स नहीं लाते थे। जैसे कि India में अभी के टाइम में अगर देखा जाए SUVs और मिनी SUVs बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रहे हैं, लेकिन Ford की तरफ से इसके ऊपर भी उतना ज़्यादा कुछ काम नहीं किया गया था। और अभी भी जो रिलायबल इंजन थी Ford की तरफ से वो थी डीजल इंजन। तो एमिशन नॉर्म्स और भी बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर देखते हुए वो सब कार तभी India में उतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं हो रहे थे। लेकिन अभी भी अगर देखेंगे बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो Ford की तरफ से जो भी कार आते थे उसको बहुत ज़्यादा पसंद भी करते थे। लेकिन कुछ दिन पहले एक न्यूज़ आया, Ford मोटर्स फिर से India में आने वाली है और Ford Endeavour नाम से फिर से एक नई कार को India में रजिस्टर किया गया है। मतलब जो कार अभी आप देख सकते हैं Ford Everest जो बाहर में बिकती है वही कार India में Endeavour नाम से बिकती थी।
लेकिन इसका जो नया मॉडल है इसमें फीचर्स भी बहुत ज़्यादा है, सब कुछ ठीक ठाक मिलती है ये कार में। तो ये कार India में भी लॉन्च हो जाएगी और यही शायद होने वाली है कमबैक के बाद फर्स्ट कार जो आएगी Ford की तरफ से। और अभी लगता है Ford motor India के लिए बहुत ज़्यादा फोकस होकर India में आएगी, क्योंकि जो ecosport थी जो भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी थी India में, ये कार के ऊपर भी बहुत ज़्यादा काम किया जा रहा है और इसका भी थोड़ा बहुत कुछ स्पाई शॉट और ओवरऑल लुक देखा गया है। इसमें भी फोर बाई फोर ऑप्शन भी मिलने वाला है, बहुत कुछ चीज़ मिलेगा। ये सब चीज़ मिलने के बाद अगर ये कार भी India में आती है तो बहुत ज़्यादा पॉपुलर शायद होने वाली है। और अभी सिर्फ एक ही चीज़ की कमी है जो है प्राइसिंग, तो मेरे ख्याल से इसका प्राइसिंग भी ठीक ठाक ही होगा। तो उस हिसाब से फिर से Ford मोटर्स की जो कार्स हैं वो India में बहुत ज़्यादा बिकने वाली है। तो Ford की तरफ से अगर कोई नई कार India में आती है तो क्या आप उसको लेना पसंद करेंगे? नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए। और ये भी देखना होगा क्या Ford की कार्स अफोर्डेबल होती है या नहीं। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।